नमस्कार दोस्तों, Art Visual art में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके सामने एक नई सीरीज लेके आई हूँ और आज हमारा जो टॉपिक है वो है मध्यकालीन भारतीय कला, और जिसमें हम आज चर्चा करेंगे पाल शैली के बारे में, यानी कि मध्यकालीन भारतीय कला की जो पाल शैली रही है उसी के ऊपर हम आज बात करेंगे। तो आइए हम जान लेते हैं विस्तार से पाल शैली के बारे में। मध्यकाल की चित्रकला, जिसका समय है 700 ईस्वी से लेकर 1600 ईस्वी तक। 10वीं शताब्दी ईस्वी से पहले भारतीय चित्रकला की प्राचीन परंपरा का प्रतिनिधित्व हमें बौद्ध कला में ही मिलता है। ये भित्ति चित्र अधिकांश में बौद्ध कला और अल्पांश में Jen kla से जुड़े हैं। इसका मतलब है कि जो ये भित्ति चित्र हमें मिले हैं ये अधिक संख्या में बौद्ध कला से संबंधित है और अल्पांश यानी कि बहुत ही कम मात्रा में हमें Jen kla से संबंधित मिले हैं। वैसे तो भित्ति चित्रण से पूर्व बौद्ध कला और Jen kla का समृद्ध रूप मूर्तियों तथा मंदिरों में फैला मिलता है, परंतु भित्ति चित्रण निर्माण के बाद तो उसका रूप और अधिक निखर गया है। 10वीं से 15वीं शताब्दी तक यानी कि 500 वर्षों की चित्रकला की उन्नत परंपरा को जीवित रखने का श्रेय पाल शैली, जैन शैली, गुजरात शैली एवं अपभ्रंश शैलियों को ही जाता है। यानी कि मध्यकाल की चित्रकला में हम बात करेंगे पाल शैली, जैन शैली, गुजरात शैली और इन अपभ्रंश शैलियों के बारे में। मध्यकाल की चित्रकला को हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला है पूर्व मध्यकाल, जिसका समय है 600 ईस्वी से लेकर 1100 ईस्वी तक। इसमें उस समय की अजंता, एलोरा, बादामी आदि गुफाओं का निर्माण किया गया। तो इससे इसका मतलब है कि पूर्व मध्यकाल पूर्व पूर्व मध्यकाल की जो आ, समय है उसमें इन गुफाओं का निर्माण किया गया। और जो दूसरा है दूसरा है उत्तर मध्यकाल, जिसका समय है 1100 से लेकर 1500 ईस्वी तक, और इसको और इसमें अधिकतर जो है ग्रंथों का निर्माण किया गया है। और इसी के साथ इसी समय यानी कि उत्तर मध्यकाल में ही पाल, जैन, गुजरात और अपभ्रंश शैलियों का विकास भी हुआ। पूर्व मध्यकाल या छठी या सातवीं शताब्दी जब अजंता की चित्रकला अपनी चरम सीमा पर थी, लेकिन इसके पश्चात ये धीरे धीरे लुप्त होने लगी।
जिसका मुख्य कारण बौद्ध भिक्षुओं की विलासता थी, जिसके कारण लोगों की बौद्ध धर्म में आस्था कम हो गई थी और फिर से ब्राह्मण धर्म पनपने लगा था। बौद्ध धर्म के कुछ लोग बाहर कई देशों में जैसे श्रीलंका, चीन, तिब्बत, मध्य एशिया इत्यादि देशों में चले गए थे, जहां बौद्ध धर्म को अधिक माना जाता था। अजंता के कुछ कलाकार जो बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं थे, यानी कि वे एक कलाकार थे, उन्होंने धीरे धीरे ब्राह्मण धर्म से संबंधित चित्र बनाना शुरू कर दिया था, जो कि एलोरा में हम देख सकते हैं। इस समय बौद्ध तथा हिंदू धर्म से संबंधित कई भव्य मंदिर एवं मूर्तियों का निर्माण भी किया गया। उत्तर मध्यकाल में अधिकतर ग्रंथों का निर्माण किया गया, जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा है, जिसमें से सबसे प्रमुख है भोज, जिसका समय है 1005 से एक हज़ार चौवन ईस्वी तक का, और इन्होंने लिखा है समरांगण सूत्रधार, यानी कि भोज द्वारा लिखा गया ग्रंथ है समरांगण सूत्रधार। और सोमेश्वर भूपति द्वारा जो इन्होंने बारहवीं शताब्दी में लिखा है वो है मानसोल्लास ग्रंथ। उसके बाद सोमदेव क्षेमेंद्र ने ग्यारहवीं शताब्दी में कथा सागर का निर्माण किया है। इन ग्रंथों में हमें उस समय की कला के बारे में जानकारी मिलती है। इस युग में अधिकतर जो है दृष्टांत चित्रों का निर्माण हुआ है। दृष्टांत चित्रों का मतलब है कि जो घटनाएं पहले प्राचीन समय में घट चुकी है उन घटनाओं को चित्रों के माध्यम से प्रस्तुत करना, तो उसे हम दृष्टांत चित्र भी कह सकते हैं। ऐसी सचित्र पोथियां प्राय बंगाल, बिहार एवं नेपाल में निर्मित हुई है और विक्रमशिला विक्रमशिला, नालंदा आदि तत्कालीन विद्या निकेतों में अधिकतर इसी प्रकार की सचित्र पोथियां लिखी एवं उसमें चित्रित की गई है। राय कृष्णदास जी ने इस युग की शैली के विषय में लिखा है कि मूल रंग यानी कि लाल, जिसमें सिंदूरी, महावर और हिगुल, पीला जिसमें हरताल या प्योड़ी, और नीला नील एवं लाजवद, सफ़ेद एवं <clears throat> सॉरी काले रंग का प्रयोग किया गया है। सोने का प्रयोग कहीं पे भी हमें नहीं मिला है और पटड़ों पर बनाए गए चित्रों की रक्षा के लिए लाख का प्रयोग किया गया है। इस युग में चार शैलियाँ विशेष तौर पे रही है, जिसमें पाल शैली, जैन शैली, अपभ्रंश शैली और गुजरात शैली प्रमुख है। इन चारों शैलियों में इतनी समानता है कि इनको पृथक पृथक एवं उनके नामकरण करने में बड़ा विवाद रहा है। इन चारों शैलियों में सिर्फ पाल शैली बौद्ध धर्म से संबंधित है और बाकी तीन शैलियां जो है वह जैन धर्म से संबंधित मानी जाती है।
आइए अब हम बात कर लेते हैं पाल शैली के बारे में और जिसका समय है 730 ईस्वी से लेकर ग्यारह सौ सतानवे ईस्वी तक। जैसा कि पहले कहा जा चुका है कि पाल राजा बौद्ध धर्म के महान संरक्षक थे। इन्हीं के प्रयत्नों से बौद्ध धर्म एवं संस्कृति तिब्बत एवं दक्षिणी पूर्वी देशों में फैली है। इसके नामकरण के बारे में विद्वानों के विभिन्न मत है। तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ ने इस शैली को पूर्वी शैली का नाम दिया है। तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ ने लिखा है कि सातवीं शताब्दी में पश्चिम भारत में जिस चित्र शैली का निर्माण हुआ था उससे भिन्न नवीं शताब्दी में पूर्व भारत में यानी कि बंगाल में एक नई शैली का उदय हुआ जो कि पूर्वी शैली कहलाई। इसी कारण से उन्होंने इसे पूर्वी शैली का नाम दिया। प्रसिद्ध कला समीक्षक हेलन रुबिन्सो ने इस शैली को बिहार शैली कहा, क्योंकि यह शैली बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, नेपाल तथा बंगाल आदि कई क्षेत्रों में पनपी थी। परंतु कई विद्वानों के सर्वमत के अनुसार इसे पाल शैली का नाम दिया गया, जिसका वर्णन आगे विस्तार से इस प्रकार से है। ऐसा माना जाता है कि स्थानेश्वर के सम्राट हर्ष व गौड़ के राजा शशांक के पश्चात लगभग सौ वर्षों तक बंगाल की शासन व्यवस्था बिगड़ गई थी और जनता ने सन 730 से लेकर 740 ईस्वी के मध्य विद्रोह आरंभ करके एक स्थानीय व्यक्ति जिसका नाम गोपाल था, व्यक्ति गोपाल नामक के व्यक्ति को चुनकर राजा घोषित कर दिया था तथा इस प्रकार बंगाल में शांति एवं पाल राजवंश की स्थापना हो गई। राजा गोपाल जो कि बंगाल के पाल वंश का प्रथम शासक था, ने उसने शीघ्र ही दक्षिण बिहार तक अपना राज्य स्थापित कर दिया। इसके पश्चात उसका उत्तराधिकारी पुत्र राजा धर्मपाल जो लगभग 810 ईस्वी तक रहा, जो कला, धार्मिक प्रवृत्ति, विद्या व्यवसायी का संरक्षक था और जिसने अपने साम्राज्य की ओर और अधिक सुदृढ़ बनाया, जिसने भागलपुर में विक्रमशिला महाविद्यालय का निर्माण भी करवाया था। तो आइए आगे हम पाल वंश के बाकी शासकों एवं उनकी उपलब्धियों को विस्तार से जानते हैं। पाल वंश के सात महान राजा रही हैं और जिसमें से सबसे पहले है गोपाल और उसके बाद उनका उत्तराधिकारी बना उनका बेटा धर्मपाल, फिर देवपाल, फिर नारायणपाल, उसके बाद महिपाल, जयपाल और लास्ट में विग्रहपाल। विग्रहपाल के अंतिम समय में सेन पाल वंश की समाप्ति हो चुकी थी और उसके बाद सेन वंश का उदय हो गया था। आइए हम इनके द्वारा की गई उपलब्धियों को विस्तार से आगे जानते हैं।
सबसे पहले आते हैं गोपाल, जिन्होंने पाल वंश एवं शांति की स्थापना की थी और इन्होंने दक्षिण भारत, बिहार तक अपना राज्य स्थापित किया था। उसके बाद उनके उत्तराधिकारी आते हैं उनके पुत्र धर्मपाल। ये धार्मिक प्रवृत्ति, विद्या व्यवसायी एवं कला के संरक्षक प्रिय राजा रही हैं। इन्होंने विक्रमशिला महाविद्यालय का निर्माण किया और उदांतपुरी व सोमपुरी बिहारों को वारेंद्र में बनवाया था। उसके बाद आते हैं देवपाल। वे वास्तु, चित्रकला एवं मूर्तिकला के महान शासक रहे थे। इन्होंने सारनाथ, गया, नालंदा, कुर्कीहार आदि स्थानों पर मूर्तियां एवं उकेरियां बनाई थी। उसके बाद नारायणपाल के समय में कोई भी उपलब्धि नहीं हुई। उसके बाद आते हैं महिपाल। महिपाल एक प्रतिभाशाली सम्राट रहे हैं। उन्होंने अनेक पाल पोथियों का चित्रण किया था, यानी कि पाल पोथियां जो है उनमें चित्रों को बनवाया था। उसके बाद इन्होंने ही, यानी कि महिपाल ने ही कई चैत्य, इसमें मूल गंगकुट्टी व धर्म राजिका स्तूपों का निर्माण भी किया था। उसके बाद आते हैं जयपाल और जयपाल के बाद आते हैं आपके विग्रहपाल। बौद्ध अनुयायी होने के कारण बौद्ध योग मुद्रा में कमल पर आसीन नामक एक बहुत ही सुंदर चित्र हमें इस इस समय मिलता है और जिसका समय है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में मिला है। और विग्रहपाल के अंतिम समय में उत्तरी बंगाल में सेन वंश का उदय हो चुका था। सेन वंश जो कि ब्राह्मण धर्म से संबंधित थे और इस तरह से पाल वंश का अंत हो गया। अब हम बात करते हैं पाल शैली के सचित्र पोथियों के बारे में। पाल पोथियां में सचित्र पोथियां हमें दो दर्जन से भी कम मिलती है और जो प्राप्त होती है उसमें साधनमाला, गंधर्व व्यूह, कर्ण देव गुहा, पंचशिखा व महायान बौद्ध पोथियां है। बंगाल तथा बिहार में लिखी गई दसवीं शताब्दी एवं परवर्ती काल व महायान बौद्ध धर्म से संबंधित अनेक पोथियों का चित्रण प्राप्त हुए हैं, जो पुस्तक जो पुस्तकों के दृष्टांत चित्र ही है। सबसे पहला है, इन दृष्टांत चित्रों में सर्वप्रथम वे चित्र है जो अष्टसहस्त्रिका, प्रज्ञा पार, पारमिता आदि बौद्ध ग्रंथों पर आधारित है। इन ग्रंथों की अनेक प्रतियां दसवीं शताब्दी से तेरहवीं शताब्दी के भीतर बंगाल, बिहार, नालंदा, विक्रमशिला में चित्रित हुई है। दूसरा है कि पंचशिखा राजा जयपाल के चौदहवें राजरोहण वर्ष में चित्रित की गई और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के पुस्तकालय में सुरक्षित है। उपयुक्त सभी ये पोथियां ताल तालपत्र पर बनी है, जिसमें सुंदर लिपि, तराशे हुए अक्षर और चमकीली स्याही का प्रयोग किया गया है। तीसरा है गंधर्व व्यूह ग्रंथ, जिसकी प्रतियां कुल्लू, हिमाचल प्रदेश और स्वेसल रोरिक इत्यादि के संग्रह में है। इसमें कुल 126 चित्र मिले हैं जो कि अजंता के परंपरा के अनुरूप ही है। उसके बाद है चौथा बौद्धिचर्यावत्र। इसकी एक प्रति बोस्टन संग्रहालय अमेरिका व वारेंद्र अनुसंधान समिति राजशाही में सुरक्षित है। आगे हम बात करते हैं पाल शैली के चित्रों की विशेषताओं के बारे में। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कलाकारों के बारे में कि पाल शैली के प्रमुख कलाकार कौन-कौन थे। पाल शैली के प्रमुख कलाकार धीमान एवं उसके पुत्र वित्तपाल को माना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि इन दोनों ने ही इस शैली यानी कि पाल शैली को पनपने में अपना योगदान दिया था। पाल शैली के प्रमुख केंद्र बंगाल, बिहार और नेपाल थे। पाल शैली के प्रमुख विशेषताएं आगे इस प्रकार से हैं। सबसे पहले है पुस्तकों में दृष्टांत चित्र ही अधिकतर निर्मित किए गए हैं। इसमें पहला स्थान प्रज्ञा पारपिता पारमिता को है, जो ये महायान बौद्ध ग्रंथ पर आधारित चित्र है। पोथियों के माप जो है वो साढ़े बाईस सेंटीमीटर से ढाई सेंटीमीटर तक है। दूसरी बात यह है कि यह शैली अजंता शैली से प्रभावित है, परंतु अजंता शैली जैसी रेखांकन रंगा रंगालेपन यानी कि रंग जो विधि है, संयोजन तथा तकनीकी कौशल का निर्वाह नहीं मिलता है। नंबर तीन, रेखाएं काले रंग से खींची गई हैं। रेखाएं गतिपूर्ण तो है परंतु उतार चढ़ाव का ललित्य नहीं है। आंखें बड़ी बड़ी कानों तक खींची वक्र रेखाओं से उकेरी गई है। इसकी चौथी विशेषता है सवा चश्म का अधिकत्व है और इसमें मानव आकृतियों में जो नाक है वो बहुत ही लंबी यानी कि पारले गाल से भी आगे निकलती हुई दिखाई गई है। मुद्राओं में स्थिरता जड़ता दिखाई देती है। और अगर हम रंगों की बात करते हैं, पांचवी विशेषता रंगों पे अगर हम आगे बढ़ते हैं तो उसमें लाल, नीला, श्वेत और काला और सभी रंगों का मिश्रण इसमें दिखाया गया है और जिसमें लाल रंग में सिंदूरी, महावर और हिगुल आदि रंग को शामिल किया गया है। तो दोस्तों ये था मेरा आज का टॉपिक। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आया होगा और अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।